Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्ते दोस्तों, हेमंत एलपी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम इस video में बीए एंट्रेंस 2020 की तैयारी कैसे करें, क्या सिलेबस है, कौन से बुक का उपयोग करना चाहिए आप लोगों को और कितना नंबर लाना चाहिए कि आपका सिलेक्शन जो है हो जाए। ठीक है, इसके बारे में पूरा डिटेल देखेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका जो ओवरव्यू है, क्वेश्चन पेपर कैसे आते हैं, pattern कैसा होता है, structure कैसा होता है, सिलेबस कैसा होता है, cutoff क्या होता है, नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी होती हैं। तो देखिए दोस्तों, नंबर ऑफ़ सीट्स हम यहीं पे आपको बता दें लगभग 1500 से 2000 प्लस जो है यहाँ पे नंबर ऑफ़ सीट्स होते हैं। और cutoff की बात करते हैं, अगर आप जो है 160 से 170 के बीच में है ओवरऑल 300 नंबर्स में से, क्योंकि एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, 300 नंबर के होते हैं। अगर आप इतना नंबर लाते हैं तो आपको जो है सिलेक्शन मिल जाएगा। लेकिन आप अगर 180 प्लस नंबर लाते हैं तो आपको सिलेक्शन के साथ साथ हॉस्टल भी मिलेगा। तो इसलिए आपका टारगेट लगभग 200 होना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं, देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कैसे होते हैं। तो एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी बहुविकल्पी क्वेश्चन होते हैं। क्वेश्चन रहेगा, चार विकल्प रहेगा, उसी में से एक को आपको टिक करके फिर ओ एम आर में गोला करना होगा। देखिए समय आपके लिए दो घंटे दिए जाते हैं और नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं 150 होते हैं। अब यहाँ पे देखिए हर एक करेक्ट आंसर पे दो नंबर आपको मिलेंगे और निगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे pattern देखते हैं कि pattern क्या है। तो pattern देखिए क्या है। सबसे पहले तो आपको हमने बता दिया कि 150 क्वेश्चन टोटल आते हैं। ठीक है, जिसमें से आप 80 क्वेश्चन भी सही कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन जो है श्योर है, क्योंकि सीटें बहुत अधिक होती हैं। तो यहाँ पे देखिए 25 क्वेश्चन जो आते हैं उसमें से आपको भाषा का चयन करता करना होता है। या तो आप जनरल इंग्लिश ले लीजिए या तो जनरल हिंदी ले लीजिए, तो जो भी आपको ठीक लगे 25 क्वेश्चन वहाँ से आएगा, आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। दूसरा आपका होता है जीएस और जीके और करंट अफेयर्स भी इसी में आपको जोड़ लीजिए। तो देखिए यहाँ पे जीके एंड जीएस में जनरल अवेयरनेस आता है और इसके लिए एक स्पीडी बुक आती है और इस स्पीडी बुक में से जो मेन मेन टॉपिक होता है उस मेन मेन टॉपिक को आप पढ़ डालेंगे तो आप जो है इसको कर डालेंगे। जैसे एक टॉपिक हमने बता दिया, जैसे विश्व के महाद्वीप, तो सबसे बड़ा महाद्वीप कौन होता है? एशिया महाद्वीप। और इसके बाद राज्य और राजधानी याद कर लीजिए। उसके बाद आप याद कर सकते हैं कि भारत के प्रमुख शास्त्रीय नृत्य कौन-कौन से हैं, महत्वपूर्ण आविष्कार एवं आविष्कारक याद कर सकते हैं। ऐसे ऐसे करके जनरल अवेयरनेस, जैसे भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन था, तो जो वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं उन्हीं को जनरल अवेयरनेस कहते हैं। तो यहाँ से 25 नंबर आएगा। अब यहाँ पे देखिए 25 नंबर जो होगा मेंटल एबिलिटी से आएगा, और मेंटल एबिलिटी को जो हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? रीजनिंग कहते हैं। मेंटल एबिलिटी को हम लोग क्या कहते हैं? रीजनिंग कहते हैं। तो रीजनिंग से 25 क्वेश्चन जो है आपको मिलेगा। और यहाँ पे देखिए आपको मैं अच्छे अच्छे टॉपिक बता देता हूँ कि किस किस टॉपिक से यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहला क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपका आ जाएगा कैलेंडर से, एक क्वेश्चन आपका आ जाएगा क्लॉक से, और कोडिंग डिकोडिंग टेस्ट से लगभग तीन क्वेश्चन आपके आ जाएंगे। एनालॉजी से लगभग पाँच से छः क्वेश्चन आते हैं, और डायरेक्शन से आपके एक से दो क्वेश्चन आते हैं, और ब्लड रिलेशन से आपके दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेशन से आपके एक क्वेश्चन आते हैं जो कि आयु संबंधित प्रश्न से संबंधित रहता है। और देखिए रैंकिंग टेस्ट से आपका एक क्वेश्चन आएगा, ऑर्डर टेस्ट से आपका एक क्वेश्चन आएगा, उसके बाद अल्फ़ाबेटिकल टेस्ट से आपका एक क्वेश्चन आना तय है। इसके बाद सीरीज होता है, जैसे यहाँ पे दे दिए दो चार छः आठ, फिर खाली स्थान, तो यहाँ पे आप दस भरेंगे, इससे जो है आपका दो तीन क्वेश्चन आता है। तो इतना आपको बहुत ही अच्छे से रीजनिंग में तैयार करना है। उसके बाद देखिए पचहत्तर क्वेश्चन जो आते हैं वहाँ पे आपको सात सब्जेक्ट दिए रहते हैं, उस सात सब्जेक्ट में से पच्चीस पच्चीस का तीन सेलेक्ट करते हैं, तीन सेलेक्ट करते हैं और पचहत्तर नंबर क्वेश्चन जो है आपका यहाँ से आएगा। तो देखिए कैसे, जैसे पहला तो इकोनॉमिक्स है, हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, संस्कृत है, उर्दू है, लॉजिक्स है, सिविक्स है। तो यहाँ पे देखिए आपको हम बता देते हैं कि जो सिविक्स है इसी को हम लोग पॉलिटी कहते हैं, राजनीति विज्ञान। एक आपका ये सब्जेक्ट अच्छा है। उसके बाद देखिए संस्कृत अगर आप पढ़ेंगे तो हिंदी और संस्कृत दोनों लगभग सेम है। उसके बाद जियोग्राफी आप पढ़ लीजिए। तीन सब्जेक्ट कोई भी यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हम सिलेबस नीचे लिखे हैं। अगर आप हिस्ट्री को चूज करते हैं तो हिस्ट्री में एशियंट हिस्ट्री, यानी प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास होता है। और एशियंट हिस्ट्री में सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता आपको पढ़ना होगा, फिर वैदिक सभ्यता पढ़ना होगा, महाजनपद जैन बौद्ध धर्म पढ़ना होगा, मगध साम्राज्य पढ़ना होगा, मौर्य साम्राज्य पढ़ना होगा, गुप्त शक कुषाण साम्राज्य पढ़ना होगा। इसके बाद जब आएंगे मेडुअल हिस्ट्री में तो दिल्ली सल्तनत, अरब आक्रमण, विजयनगर साम्राज्य, बहमनी राज्य, मुगल उत्तरकाल, मराठा और सूफी एवं भक्ति आंदोलन को पढ़ना होगा। इसके बाद जब आप आएंगे मॉडर्न हिस्ट्री में तो वहाँ पे आपको यूरोपीय कंपनी के आगमन के बारे में पढ़ना होगा, बंगाल आधिपत्य के बारे में, आंग्ल मैसूर एवं कर्नाटक युद्ध के बारे में, all government general and their work पढ़ना पड़ेगा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में पढ़ना पड़ेगा, पिट्स एक्ट के बारे में पढ़ना पड़ेगा, महापुरुषों के नारे के बारे में पढ़ना पड़ेगा, कांग्रेस मुस्लिम लीग के बारे में पढ़ना पड़ेगा, quit India round table conference के बारे में पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद सामाजिक सुधार और गांधी जी के बारे में पढ़ना पड़ेगा। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आप हिस्ट्री लेते हैं तो हिस्ट्री जो है बहुत ही बड़ा है। इसके जगह मैं आपको सजेशन दूंगा कि लॉजिक्स लीजिए, क्योंकि इंटरमीडिएट के छात्र आप हैं, लॉजिक्स में मैथ रीजनिंग मिक्स रहता है, उसको आप कर ले जाएंगे। अब देखिए जियोग्राफी की बात करें तो यूनिवर्स एंड सोलर सिस्टम पढ़ लेंगे, अर्थ पढ़ लेंगे, इंडियन जियोग्राफी पढ़ लेंगे और थोड़ा सा वर्ल्ड जियोग्राफी पढ़ लेंगे। और इसमें आप बड़े आराम से कर सकते हैं। देखिए यूनिवर्स और सोलर सिस्टम में थ्योरीज ऑफ यूनिवर्स पढ़ लेंगे, सन के बारे में पढ़ लेंगे, प्लेनेट के बारे में पढ़ लेंगे और प्लेनेट यानी उपग्रह के बारे में पढ़ लेंगे। उसके बाद अर्थ के बारे में पढ़ेंगे तो geographical introduction of earth, position, revolution, मतलब कैसे घूमती है, कैसे क्या होता है, सब रोटेशन इफेक्ट सब पढ़ लेंगे। और content, ocean, sea, land area, water area पढ़ेंगे। उसके बाद एटमॉस्फेयर एक अलग से चैप्टर है, इसको पढ़ लेंगे। इसमें लेयर एंड हाइट्स के बारे में बताया जाता है, विंड माने हवा के बारे में पढ़ लेंगे। फिर इंडियन जियोग्राफी में हम आएंगे तो इंडिया के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेंगे, इंडिया की नदियों के बारे में, इंडिया के माउंटेन्स के बारे में, लेक के बारे में, स्टेट के बारे में, कैपिटल के बारे में, क्रॉप्स के बारे में, प्रोड्यूसिंग स्टेट के बारे में, रेनफॉल के बारे में, स्टेट एंड their rank के बारे में, ट्रांसपोर्टेशन के बारे में, सीजन, नेशनल पार्क के बारे में, minerals and producing state ranks के बारे में और तमाम पॉल्यूशन के बारे में हम लोग इसमें जानकारी ले लेंगे। फिर वर्ल्ड जियोग्राफी में थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेंगे, कैपिटल, करेंसी और प्रेसिडेंट पढ़ लेंगे। फिर रिवर के बारे में थोड़ी सी जानकारी, फिर माउंटेन्स, लेक, ओशियन, क्रॉप्स के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी ले लेंगे। हमारा जो है वर्ल्ड जियोग्राफी नहीं पढ़ेंगे तब भी काम चलेगा, ठीक है।
उसके बाद आ जाते हैं mental ability introduction, types of question. Mental ability में क्या पढ़ना है मैंने पहले ही बता दिया है। उसके बाद देखिए सिविक्स आ जाता है, भारतीय संविधान, मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य के बारे में पढ़ना है, संसद के बारे में पढ़ना है, कार्यप्रणाली, लोकतंत्र में भूमिका और लोकसभा, राज्यसभा और जुडिशियरी सिस्टम। उसके बाद प्रेसिडेंट, गवर्नर, जज, प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे संसद के भाग, फंड्स और पंचायती राज व्यवस्था, यूपीएससी और इलेक्शन कमीशन यानी लोक सेवा आयोग और निर्वाचन आयोग, नेशनल सिंबल्स जो राष्ट्रीय चिन्ह है उनके बारे में, इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट प्रमुख संशोधन के बारे में और आपातकाल के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद देखिए फिर एक बार सिलेबस को यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि हिंदी या इंग्लिश में से आपको 25 क्वेश्चन करने हैं, 50 नंबर के रहेंगे। जनरल अवेयरनेस जो हमने जी के जी एस बताया, 25 क्वेश्चन रहेंगे 50 नंबर के, और जनरल मेंटल एबिलिटी में 25 क्वेश्चन रहेंगे 50 नंबर के, और सब्जेक्ट टेस्ट जो है तीन कोई भी ले लेंगे 75 नंबर, ओ पचहत्तर क्वेश्चन 150 नंबर, तो यानी 150 क्वेश्चन जो होगा 300 मार्क को आपको करना है। अब देखिए हिंदी में क्या पढ़ना है, तो हिंदी में आपको प्रत्यय पढ़ना है, समास पढ़ना है, उपग्रह और प्रत्यय पढ़ना है, और विलोम शब्द पढ़ना है, संधि संधि विच्छेद पढ़ना है, अनेकार्थक यानी पर्यायवाची पढ़ना है, वाक्यों का वर्गीकरण सरल, मिश्र और संयुक्त पढ़ना है, संज्ञा से अव्यय पढ़ना है, समास शुद्ध अशुद्ध भिन्नात्मक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द और संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण पढ़ना है तथा इनके भेदों का ज्ञान लेना है, हिंदी भाषा का मूलभूत ज्ञान, स्वर, व्यंजन और रस पढ़ना है, मुहावरे तथा लोकोक्तियाँ पढ़ना है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पढ़ना है, उचित शब्द दिए गए रिक्त स्थान की पूर्ति, पर्यायवाची, विलोम शब्द, युग्म, लिंग परिवर्तन, वचन परिवर्तन आदि, वर्ण वर्तनी, उच्चारण, वर्ण क्रमांक, क्रम व्यवस्थापन, रचना, भाषा एवं व्याकरण, दिए गए वाक्यांशों को सही क्रम में व्यवस्थित करके एक अर्थपूर्ण वाक्य बनाना, उच्चारण स्थान, उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति, पर्यायवाची, वर्तनी, संबंधित अशुद्धियाँ, मुहावरे और उपसर्ग। उसी प्रकार से जनरल अवेयरनेस में आपको national dance most important question, music and literature, Indian culture, scientific observation, political science और वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन जो W H O, W T O ये सब है इसके बारे में। उसके बाद countries and capitals, famous places in India, books and author, important date और about India and its country, science and innovations यानी वही आविष्कारक और आविष्कारक, उसके बाद new inventions, economics problem in India, geography of India, national and international current affairs. Mathematical यानी लॉजिक्स में आपको relation and fundamental, logarithm, complex number, quadratic equation, sequence and series, trigonometry, ये सब करके आपको क्या करना है, पूरा मैथ पढ़ना है। ये आपका बीए का पूरा सिलेबस है। कोई भी अगर प्रॉब्लम आपको हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए या हमारे WhatsApp number nine six one six nine six three five two eight पे कोई भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। और अगर हिंदी का आपको नोट्स चाहिए तो हिंदी के नोट्स को भी प्रोवाइड कराया जा सकता है। इसके अलावा जो संविधान या पूरे नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए समय लगेगा। थैंक यू दोस्तों।